प्रीदर सकोमम तकी चन रिस्पी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम सहजन सोयबीन की सबजी बनाना बताएंगे तो इस तरीके हमने छोटे पीस में सहजन काट लिया है और इसे मुनगा के नाम से भी जाना जाता है और ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है थोड़ा तेज पत्ता ले लिये हैं सोयबीन को हमने भीगो दिया है पानी में और अच्छी तरीके सोयबीन फूल कर तयार हो गया है ये देखिए इस तरीके एक बड़ी साइज प्याजबारी काट लिये हैं साथ आठ कलिया लैसुन ले लिये हैं मसालो में एक छोटा चम्मच धनिया है चार पांच कालिगोल मिर्च है थोड़ा दाल चीनी है एक छोटी लेची एक लालतिकी मिर्च है थोड़ा जबीत्री है एक बड़ी लेची चार पांच लॉंग है आधा छोटा चम्मच जीरा है एक चोथाई चम्मच पोस्ता का दाना है आधा चम्मच काली सरसों है थोड़ा नारियल ले लिये हैं थोड़ा जाई फल ले लिये हैं तो इन मसालों को हम सिलवट्टे में पीस लेंगे आलू को हमने छोटे पीस में काड लिया है चार मीडियम स कंडी लगी का दर्ग आप सबस्तीजी के दाने लगए कटी भी प्याज ढाल देते हैं प्याज को थोड़ा भून लेते है टीक प्याज को खप्चापन खतम हो गया है आलू को डाल दिते हैं आलू को अब अच्छी तरीक हम ने धूर लिया है दो मिनार तक मेडियम हाई फ्लेम में आलू को भून लेते हैं आलू को हमने दो मिनार तक मेडियम हाई फ्लेम में भून लिया है अब हम सोया बीन डाल देते हैं सोया बीन को हमने अच्छी तरीके निचोड लिया है और इसमें का पानी फेक दिये हैं तो सोय बीन को भी थोड़ा भून लेते हैं अब हम लेस्टून की कलिया डाल देते हैं ओखली में हमने इसे कूट लिया है इस तरीके अब हम सहजन डाल देते हैं अब इन सभी को दो मिनट तक और भूनेंगे अब हम एक मिनट लिए ढखन लगा देते हैं एक मिनट हो चुका ढखन अटाएंगे सोय बीन, आलू, सहजन बढ़ी तरिके से व५ून के तयार हो गया है सुनहरा कलर हो गया है ये देखिए कलर काफी चेंज हो गया है अब हम एक चम्मच कास्मीरी मिज़ डाल देते हैं ये तीखी नहीं होती इससे सबजी का कलर बढ़िया आता है और टेश्ट भी बढ़िया रहता है तो थोड़ा इससे भी भून लेते हैं अब हम मसाले डाल देते हैं जिसे हमने सिल्वत्ते में पीस लिया है ये देखिए डालेंगे अब इन मसालों को हम भून लेते हैं मसाले हमें इतना भूनना है कि जब तक मसालों में से खुटबूर आने लगए तफॉन 74 अची तरीके भून गया है बहूद बढ़िया खुटबूर आने लगी है अब हम कटा हू़ा टमाटर डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक डालेंगे अच्छी तरीके मिला देते हैं अब हम दो मिनिट के लिए ढखकर लगा देते हैं ताकि टमाटर भी बढ़िया से पक जाए दो मिनिट हो चुका ढखकर हटाएंगे टमाटर हम चेक करते हैं यह देखिए टमाटर अच्छी तरीके पक के तयार हो गया है तो इसे अच्छी तरीके मिलाएंगे अब हम पानी डाल देते हैं पानी आप अपने हिसाफ से डालिए जैसे सबजी सूखी पसंद करते तो कम डालिए और सबजी रसेदार पसंद करते तो पानी ज्यादा डालिए और हम सबजी रसेदार बना रहे हैं इसलिए हमने पानी काफी ज्यादा डाला है अच्छी तरीके मिलाने के बाद आप हम दो मिनिट के लिए धकन लगा देते हैं गैस का फ्लेम हाई कर देंगे ताकि जल्दी से उबाल आजाए दो मिनिट हो चुका धकन अटाएंगे ये देखिए सबजी में से उबाल आने लगा है तो इसे एक बार अच्छी तरीके फिर मिलाएंगे अब हम चार मिनट के लिए ढखकर लगा देते हैं गैस के फ्लेम मीडियम कर देंगे चार मिनट हो चुका ढखकन हटाएंगे सबजी अच्छी तरीके पक के तयार हो गई है बहुत बढ़िया खुस्बू आ रही है इसलिए कि हमने खड़े मचालो का प्रेयोग किया है आलू को हम फोड़ कर दिखा रहे हैं ये देखिए बहुत ही आसानी से फूर जा रहा है आलू गैस के फ्लेम बंद कर देते हैं अब हम हारा धनिया डाल देते हैं तो आईए अब सरो करते हैं तो आज की सहजन सोयबीन आलू की सबजी की रिस्पी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताईए तो आज की रिस्पी आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए बिल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि हर वीडियो अब तक आसानी से पहुँचे तो हम इसी तरीके की आप लोगों को वीडियो लाते रहेंगे ये हमने ठाली में चावल निकाल लिया रोटी निकाल लिया सबजी हमने बना के तयार कर लिया है बहुत ही टेश्टी बनी है सबजी बाबा जी लीजिए खाना खाईए और बताईए सहजन सोयबीन की सबजी कैसे बनी है है ये बनी है अए और लिया और लिया खाईए और लिया है कर दो कर दो कर दो कर दो की इन लुष अमया फुटकर भी न शूव भीन कषब जांटर बतावा है तो यदि मस्दूर का थी इसको खाना जिब जाधि देखाने फिरस्ट विद्यां कि इसको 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 नहीं है कर दो दो सब दो प्रक्राश अनागे खिलाते हैं मिलते हैं कोई नई वीडियो में तब तक के लिए बाइ